हेलो गाइस, आज हम cople of cuckoos के एपिसोड 39 के part 2 को एक्सप्लेन करने वाले हैं। लास्ट पार्ट में हमने देखा था Ai और Nagi के रिलेशनशिप को TV पे दिखाए जाने की वजह से Erika की मॉम ने दोनों को एक होटल में दो वीक के लिए बंद कर दिया था और अब Nagi दरवाजा पीटने लगता है और कहता है इसका कोई फायदा नहीं, हम पूरी तरह से यहाँ लॉक हो चुके हैं। और वो सोचता है Erika की मॉम ने सही कहा था कि अगर वो दो वीक के लिए पब्लिक से दूर रहेंगे तो मामला ठंडा पड़ जाएगा। और फिर Nagi Erika को देखता है और कहता है ये तो बहुत टेरिबल मूड में लग रही है और हमें यहाँ दो वीक तक रहना है, अगर हम नॉर्मल बर्ताव करें तो सब अच्छे से हो जाएगा। और फिर Erika वहाँ लगे टेलीफोन से डिनर ऑर्डर करती है। Nagi कहता है तुम फ्रंट डेस्क से कनेक्ट कर सकती हो। Nagi सोच रहा था उसे मदद मिल जाएगी यहाँ से निकलने में, पर Erika कहती है अब बात यहाँ तक आ चुकी है कि कोई हमारी मदद नहीं कर सकता, हमें दो वीक तक यहीं रहना पड़ेगा। Nagi कहता है तुम्हारे मुंह से ये सुनूंगा सोचा नहीं था, मुझे लगा था तुम यहाँ से भागने का रास्ता ढूंढोगी। Erika कहती है ऐसा मेरे साथ होता रहता है जब भी मैं कोई गलती करती हूँ। वो कहती है मेरी फैमिली होटल चलाती है और मैंने इसका फायदा उठाना सीख लिया है, अब मुझे इसकी आदत है। Nagi कहता है अच्छा तो ये इसका पहली बार नहीं है, इससे पहले भी इसे कई बार लॉक किया गया है। Nagi पूछता है वैसे तुमने किस तरह की प्रॉब्लम्स क्रिएट करी थी जिसकी वजह से तुम्हें लॉक किया गया था। Erika कहती है सभी तरह की, बस अब चुप हो जाओ। और फिर सर्विस वाले उनका डिनर रूम में लेकर आते हैं और वो बहुत फॉर्मली ट्रीट करते हैं जैसे होटल में विश किया जाता है। और वो कहते हैं हमें आपकी सेवा करके खुशी हुई। और Nagi कहता है इन्हें इतना फॉर्मल होने की जरूरत नहीं थी। Erika कहती है चलो खाते हैं। और Nagi खाना खाने लगता है और कहता है मैंने ऐसा मीट कभी नहीं खाया। Erika कहती है मीट मीट होता है। और Nagi उस मीट को खाकर कहता है ये बहुत अच्छा है। और आगे वो कहता है वैसे तुम्हारी mom kind of amazing person है। Erika कहती है वो हमेशा से ऐसी ही है, बाहर से जब भी कोई उन्हें पहली बार देखता है तो वो उन्हें एक मैच्योर पर्सन दिखती है, पर अंदर से वो एक नकल हेड है, बिल्कुल तुम्हारी तरह। Guys knucklehead basically stupid person और जो इंसान बहुत कंफ्यूज होता है उसे कहते हैं। Nagi कहता है तुम सही कह रही हो, वो सच में अजीब तो है, पर उन्होंने जो भी कहा उन सारी बातों का सेंस था। अगर कोई मुझे दो वीक तक नहीं देख पाएगा तो नॉर्मली लोग तो भूल ही जाएंगे। Erika कहती है हाँ शायद वो हमें बचा ही रही है, पर मुझे पता है वो हमारे रिएक्शंस को देखकर बहुत इंजॉय कर रही होगी। और फिर वो खाने से उठ जाती है और कहती है मेरा हो गया। Nagi कहता है पर अभी भी बहुत सारा बचा हुआ है। Erika कहती है तुम खा लो, मुझे दूसरे काम करने हैं। और Nagi सोचता है ये बिना फोन और बुक के क्या करेगी, जो भी हो उसने कहा था उसे इसकी आदत है। और फिर Erika चेयर पे चढ़कर कुछ उतार रही होती है और चेयर गिर जाती है और वो लटकी रह जाती है और चिल्लाती है Nagi यहाँ आओ, मेरी मदद करो, चेयर गिर चुकी है। Nagi वहां जाता है और Erika कहती है मैं तीन गिनती पे हाथ छोड़ दूंगी, मुझे कैच कर लेना। Nagi कहता है रुको, और Erika ऊपर से गिर जाती है और Nagi का पूरा फेस Erika की स्कर्ट के अंदर था। और Erika कहती है तुम बहुत बुरे हो, ऐसे टाइम पे तुम क्या करने की सोच रहे थे।
Nagi कहता है मैं भी बस यही कहने वाला था। Erika कहती है मैं तो बस ऊपर से योगा मैट उतार रही थी क्योंकि मुझे थोड़ी एक्सरसाइज करनी है। और अगले सीन में हम Erika को मैट बिछाते हुए देखते हैं। वो कहती है अब क्योंकि हम यहाँ दो वीक के लिए फंस चुके हैं तो ये सबसे अच्छा टाइम है डाइट करने का। Nagi कहता है अच्छा ऐसा है क्या? और Erika एक्सरसाइज करते हुए कहती है अगर हम बस खाते और सोते रहे तो मैं कब मोटी हो जाऊंगी मुझे पता भी नहीं चलेगा। Nagi कहता है ये तो तुम्हारा रोज का काम है, इसमें नया क्या है? Erika कहती है शट अप। और फिर एक्सरसाइज करते हुए Erika के पैर में कुछ हो जाता है और Nagi उसके पैर को पकड़कर सीधा करके उठाने लगता है और कहता है लगता है तुम्हारे पैर में क्रैम्प हो गया है, इसे ऊपर करने की ट्राई करो। Erika कहती है दर्द हो रहा है और फिर कहती है अब बेटर लग रहा है। और वो Nagi की तरफ देखती है और Erika के लेग्स ऊपर थे तो Nagi फिर उसकी स्कर्ट्स में देखता हुआ दिखाई देता है। वैसे वो सिचुएशन ही ऐसी थी, वरना Nagi तो शरीफ है, वो तो बस क्रैम्प ठीक कर रहा था। Erika कहती है अब बस बहुत हो गया। Nagi कहता है मैं भी यही कहने वाला था। और फिर Erika उन कपड़ों को चेंज कर लेती है और बाथरूम में चली जाती है। और यहाँ Nagi सोचता है चलो थोड़ी शांति मिली, पर अब मुझे यहाँ दो वीक और रहना है, क्या सब सही होगा? सब सही होता अगर मैं यहाँ अकेले होता, पर यहाँ मेरे साथ Erika भी है। मुझे लगता है ये मेरी ही गलती का नतीजा है कि हम यहाँ पे फंसे हुए हैं। और अगले सीन में हम Nagi को बाथरूम का गेट नॉक करते हुए देखते हैं। वो कहता है Erika तुम ठीक हो, तुम्हें दो घंटे हो चुके हैं। और गेट ओपन ही था। अंदर Erika को चक्कर जैसा फील हो रहा था तो वो जमीन पे बैठी हुई थी। और फिर Nagi उसे पानी पिलाता है और फिर हम दोनों को रूम में देखते हैं। Erika कहती है मुझे इस तरह डराया मत करो। Nagi कहता है मुझे विश्वास नहीं हो रहा, तुम डिहाइड्रेट हो गई थी। Erika कहती है चुप रहो। और Nagi कहता है तुम्हें इसे सीरियस लेना चाहिए और अपनी डाइट को बंद करना चाहिए, बस नॉर्मल जैसे सब कुछ करती हो वैसे ही करो। तुमने कहा था तुम्हें इसकी आदत है तो मैंने सोचा यहाँ मुझे थोड़ा आराम मिलेगा। Erika कहती है हाँ मुझे इसकी आदत है, पर मैं नॉर्मली एक्ट नहीं कर सकती। आफ्टर ऑल मेरा ये फर्स्ट टाइम है जब मैं किसी लड़के के साथ अकेले hotel room में हूँ। Nagi कहता है अच्छा तो ये बात है क्या। और फिर हम Erika की मॉम को देखते हैं जो कहती है चलो देखते हैं अगले दो वीक तुम एक टीवी ब्रॉडकास्टर के प्लान का सामना कैसे करते हो, मैं तुम्हें तुम्हारी लाइफ का टाइम दिखाऊंगी। अब वो कौन से टाइम की बात कर रही है वो तो हमें आने वाले एपिसोड में ही पता चलेगा, क्योंकि ये एपिसोड होता है यहीं पे एंड। और नेक्स्ट एपिसोड में हम देखेंगे Erika की मदर के और क्या प्लान्स है, Erika और Nagi एक रूम में क्या-क्या करने वाले हैं, और कल से फिर दोबारा प्रॉपर एक एपिसोड्स की वीडियो आया करेगी। तो चलिए कल मिलते हैं एक और वीडियो के साथ, जब तक के लिए बाय बाय।